Welcome to all on a platform of our NEESHO ACADEMY. आज हम एक नई सीरीज शुरू करने जा रहे हैं। ये है क्या, पहले मैं आपके एक दो मिनट लूँगा ताकि आपको समझ आ जाए ये सीरीज़ है क्या, हम इसमें क्या करने जा रहे हैं। ये एक्चुअली Indian polity के लिए एक सीरीज़ शुरू करी गई है। Indian polity, भारत की राज्य व्यवस्था, यानी बेसिकली जो गवर्नमेंट एग्जाम है इंडिया के अंदर, जितने भी गवर्नमेंट एग्जाम होते हैं, चाहे वो SSC का हो, चाहे वो UPSC का हो, चाहे वो स्टेट PSC का हो, ठीक है। मैं बेसिकली इसे बॉटम से शुरू करने की कोशिश कर रहा हूँ ताकि आपको एक समझ आए, एक डेप्थ नॉलेज मिले कि Indian polity है क्या, भारत की राज्य व्यवस्था क्या है, पार्लियामेंट क्या होती है, उसका स्ट्रक्चर क्या होता है, ठीक है। वैसे इसके टारगेट ऑडियंस क्या है, क्लास ट्वेल्थ के लिए नहीं है, बट हाँ जो इलेवेंथ के बच्चे हैं जिनके पास पॉलिटी लगी हुई है, भारत का संविधान, वो इसे देख सकते हैं, ठीक है। और बेसिकली उनके लिए जो UPSC लेवल के लिए जा रहे हैं, PSC लेवल के लिए जा रहे हैं, उनके लिए सीरीज़ काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगी। उन्हें एक आइडिया मिलेगा कि किस तरह से प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं, किस तरह के UPSC एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछता है, स्टेट PCS क्वेश्चन पूछता है। जो मेरा आज तक का गवर्नमेंट एग्जाम का एक्सपीरियंस है, मैं पूरी कोशिश करूँगा उसे यहाँ पे शेयर करूँ और आप लोगों को उससे पता चले कि किस तरह से UPSC अपने IAS के एग्जाम में क्वेश्चंस पूछता है पॉलिटी से, स्टेट PCSC जैसे MP, UPSC, UP PCS, ये सारे किस तरह से क्वेश्चंस पूछते हैं। तो शुरू करते हैं ज़्यादा डिले ना करते हुए। बेसिकली जो हमारी आज की वीडियो है वो किस चीज़ पे है, वो DPSP के ऊपर है, directive principle of a state policy, राज्य के नीति निर्देशक तत्व, ठीक है। तो शुरू करते हैं। अच्छा, classification of a directive principle of a state policy, जो DPSP है बेसिकली उसे तीन पार्टों में बांटा गया है, ठीक है। जो पहला पार्ट है उसे हम सोशलिस्ट कहते हैं, समाजवादी। दूसरा जो है उसे गांधीयन कहते हैं, गांधीवादी। तीसरा जिसे हम लिबर-, लिबरल कहते हैं, इगैलिटेरियन भी कहते हैं इसे, ठीक है, उदारवादी, ठीक है। तो ये बेसिकली आर्टिकल्स है जिसमें सोशलिस्ट प्रिंसिपल एडिड है, जैसे 38, 39, 39A, 41, 42, 43, 43A, 47। इसी तरह से गांधीयन है जो 40, 43, 43B, 46, 47, 48 है। इसी तरह से लिबरल है 44, 45, 48, 48A, 49, 50, 51, ठीक है। इसे हम ब्रॉडली डिस्कस करेंगे कि कौन से आर्टिकल में क्या मेंशन है, और जहाँ पे मुझे याद आएगा कि अगर ये क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में पूछा गया है किसी एग्जाम में, तो मैं वो भी आपके साथ डिस्कस करूंगा, ठीक है। बेचा DPSP जैसे कि यहाँ मेंशन है, पार्ट 4 आर्टिकल 36 टू 51, कहाँ से लिया है, आयरिश कॉन्स्टिट्यूशन से लिया है। आयरिश को ही आयरलैंड कहा जाता है, कंफ्यूज मत होना एग्जाम में। और आयरिश कॉन्स्टिट्यूशन ने कहाँ से बोरो किया है, स्पेनिश कॉन्स्टिट्यूशन यानी स्पेन से बोरो किया है। अच्छा, doctor B R Ambedkar described as a novel feature of a constitution. जो डॉक्टर बी आर अंबेडकर है बेसिकली इन्होंने क्या करा था, DPSP यानी directive principle of a state policy को as a novel feature of constitution के वे में डिफाइन किया था। इन्होंने कहा था जो DPSP है वो संविधान के लिए बहुत ज़रूरी है और बहुत इंपॉर्टेंस के साथ है, क्योंकि जो डॉक्टर बी आर अंबेडकर है उन्हें पहले तो फादर ऑफ Indian Constitution कहते हैं, भारतीय संविधान का जनक कहते हैं। साथ ही साथ डॉक्टर बी आर अंबेडकर को प्रारूप समिति यानी ड्राफ्टिंग कमेटी का अध्यक्ष भी कहा जाता है। यानी माना जाता है जो हमारे संविधान बनाया गया उसमें जो सबसे बड़ा रोल था वो किसका था? डॉक्टर बी आर अंबेडकर का था। साथ ही साथ डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने संविधान के आर्टिकल 32, जिसे हम कहते हैं कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडी, संवैधानिक उपचारों का अधिकार, उसे डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने हार्ट एंड सोल की संज्ञा दी है। उन्होंने कहा है जो आर्टिकल 32 है जिसके माध्यम से हम हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट, जैसे आर्टिकल 32 के माध्यम से आप सुप्रीम कोर्ट जा सकते हो अपनी पाँच रिटों को लेकर, और आर्टिकल 226 के माध्यम से आप हाई कोर्ट जा सकते हो। तो डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने आर्टिकल 32 को हार्ट एंड सोल की संज्ञा दी है। अच्छा, आगे बढ़ते हैं। ग्रैनविल ऑस्टिन, ग्रैनविल ऑस्टिन ने कैसे डिस्क्राइब किया DPSP को? Along with the fundamental rights as the conscience of the constitution and the together they contain the philosophy and the soul of the constitution. तो ग्रैनविल ऑस्टिन, इनका मानना है जो DPSP है, देखो DPSP और फंडामेंटल राइट जो हमारे संविधान के पार्ट थर्ड में है फंडामेंटल राइट, तो फंडामेंटल राइट और DPSP दोनों एक दूसरे के पूरक है, कॉम्प्लीमेंट्री है, यानी दोनों एक दूसरे के बिना अधूरे हैं, ठीक है। तो ग्रैनविल ऑस्टिन का मानना है कि DPSP भी जरूरी है और फंडामेंटल राइट भी जरूरी है। हालाँकि हमारे संविधान में DPSP नॉन जस्टिशिएबल है, मतलब जिसके लिए हम कोर्ट नहीं जा सकते, और फंडामेंटल राइट जस्टिशिएबल है जिसके लिए हम कोर्ट जा सकते हैं। और ग्रैनविल ऑस्टिन ने ये कहा कि दोनों के दोनों समान है, दोनों के दोनों अलग नहीं है। अच्छा, DPSP रिफ्लेक्ट करता है ट्रू मीनिंग ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन की, which means that the state exist for a long grounded in the sacrosanct rights of the people. अच्छा, यहाँ एक वर्ड आया सैक्रोसेंट, पूरी लाइन इस पे निर्भर कर रही है, यहाँ पे डिपेंडेड है। देखो जो DPSP है ना वो सैक्रोसेंट फीचर के साथ है, यानी जो DPSP है वो बहुत पवित्र है, क्योंकि आप DPSP के लिए कोई किसी तरह का कोई अमेंड नहीं करोगे, कुछ नहीं करोगे। DPSP एक तरह की मॉरल ड्यूटीज है। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि जो एफआर है, फंडामेंटल राइट है, और जो DPSP है, इनमें क्या डिफरेंस है, तो आप सिंपल सी बात कह सकते हो फंडामेंटल राइट जो है वो, वो लीगल है, वो एक ऑब्लिगेशन के वे में है, ठीक है, और जो DPSP है वो ड्यूटीज़ है, वो लीगल नहीं है। ड्यूटीज़ मतलब आपको खुद से करनी है, कोई आके आपको फोर्स नहीं करेगा उनके लिए। A constitutional form of a government seeks to stabilize a welfare state which is reflected in a DPSP. ये क्वेश्चन UPSC में आया हुआ है, 2017 के एग्जाम्स में था कि जो UPSC ने क्वेश्चन पूछा था स्टेटमेंट में, वो ये पूछा था दो तीन स्टेटमेंट देके कि जो DPSP है वो वेलफेयर ऑफ स्टेट की पॉलिसी के लिए, फंडामेंटल राइट जो है वो वेलफेयर ऑफ स्टेट की पॉलिसी के लिए नहीं है। तो दोनों स्टेटमेंट ऑलमोस्ट करेक्ट थी, क्योंकि जो DPSP है वो वेलफेयर ऑफ स्टेट की बात करता है। वेलफेयर ऑफ स्टेट का मतलब क्या है? बेसिकली जो DPSP और राज्य में लोग, जितने भी लोग हैं, जितने भी व्यक्ति हैं वहाँ के, उनके कल्याण की बातें करेगा, एक छोटे से लेवल पे पॉलिसी बनाएगा जिससे लोगों का भला हो सके।
अब जो फंडामेंटल राइट है और जो DPSP है, हम इनका, हम इन दोनों का कॉमन ओरिजिन देख सकते हैं सप्रू रिपोर्ट में 1945 में। जो तेज बहादुर सप्रू की एक रिपोर्ट थी 1945 में, उस रिपोर्ट में DPSP और फंडामेंटल राइट को रखा गया था। हालांकि एक डिफरेंशिएट था, डिफरेंशिएट क्या था, जो फंडामेंटल राइट है वो जस्टिशिएबल होगा, ठीक है, और जो DPSP है वो नॉन जस्टिशिएबल होगा, ठीक है। जैसा कि आप आज के समय देख भी सकते हो। इसका मतलब क्या है, देखो सिंपल सी बात करें ना, अगर आप बात करते हो जस्टिफिएबल या जस्टिशिएबल का मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है ना कि आप कोर्ट में जा सकते हो, यस, अगर आपके पास फंडामेंटल राइट है और उसका हनन हो रहा है, कोई आपसे आपके फंडामेंटल राइट छीन रहा है, तो आप उसके लिए कोर्ट जा सकते हो। बट DPSP के सेंस में ऐसा नहीं है। अगर आपके DPSP का हनन हो रहा है तो आप कोर्ट में नहीं जा सकते, क्योंकि जो DPSP है वो नॉन जस्टिशिएबल है। उसके लिए आप कोर्ट में जाओगे, कोर्ट आपको उसके लिए कुछ नहीं कहेगा और ना ही कोई आपकी उसमें मदद करेगा। ये स्टेट गवर्नमेंट की जिम्मेवारी बनती है कि स्टेट गवर्नमेंट कैसे उन चीज़ों को देखती है और कैसे उन चीज़ों को हैंडल करती है। The DPSP reinforce the foundational values listed in our preamble. तो जो DPSP है ना, वो कौन से वैल्यूज़ को सामने रखती है? जो DPSP है वो बेसिकली उन वैल्यूज़ को सामने रखती है जो हमारे प्रियम्बल में रखी गई है। जैसे कि आपको मैंने ऑलरेडी बताया, जो प्रियम्बल है वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का प्रीफेस है। प्रीफेस मतलब जैसे हम कभी भी कोई बुक खोलते हो तो बुक में जो इंडेक्स होता है ना एक तरह का, कि हम क्या करने वाले हैं, इसी तरह से हम हमारे प्रियम्बल, जिसे हिंदी में कहते हैं प्रस्तावना, उसको पढ़ के हम पता लगा सकते हैं कि हमारा संविधान कैसा है, ठीक है। तो प्रियम्बल में कुछ वर्ड्स का यूज़ किया गया है, जैसे कि आपने वर्ड सुने होंगे democracy, republic, independent, integrity, sovereignty, socialist, ठीक है। तो ये सारे वो वर्ड्स हैं जिन्हें प्रियम्बल में रखा गया है। और प्रियम्बल को जो बी आर अंबेडकर ने जैसे एक स्टेटमेंट दी थी हार्ट एंड सोल, ऐसी एक स्टेटमेंट दी थी हमारे फर्स्ट ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर ने, नेहरू जी ने। उन्होंने कहा था जो प्रियम्बल है वो हार्ट एंड सोल है, हृदय और आत्मा है हमारे संविधान की प्रियम्बल, ठीक है। The state shall function like a regulatory state as well as the development state. तो जो DPSP है ना, उसमें जो स्टेट है, स्टेट क्या करेगा, स्टेट एज अ रेगुलेटर की तरह काम करेगा। जैसे आप लोगों के घर में गैस होता होगा, आपने देखो ना गैस का रेगुलेटर होता है, अगर आप उससे ज़्यादा कर दो तो जो गैस होती है वो ज़्यादा तेज जलना शुरू हो जाती है, उसके अंदर जो स्टीम होती है, और कम करो तो कम हो जाती है। ऐसी DPSP है। अगर स्टेट चाहे तो DPSP को अपने वेलफेयर के लिए किसी भी वे में यूज़ कर सकता है, बट DPSP में जो चीज़ें हैं वो क्या है, सारी नॉन जस्टिशिएबल है। ऐसा नहीं कि किसी स्टेट में कोई स्टेट कुछ अलग कर रहा है तो कोई दूसरा स्टेट आके नहीं बोले हमारे यहाँ पे भी ऐसा ही होगा। इसे एग्जांपल से देके बताता हूँ। जैसे कि आपको पता है दिल्ली में एक ओड इवन का फॉर्मूला लगता है गाड़ियों को लेके, पॉल्यूशन को कम करने के लिए लेके, बट आपने क्या ऐसा देखा कि ऑड इवन दिल्ली को छोड़ के इंडिया के जितने स्टेट है हर जगह लगता हो? नहीं, क्योंकि पॉल्यूशन की प्रॉब्लम दिल्ली में है तो ये दिल्ली की गवर्नमेंट को करना पड़ता है, ठीक है। तो एक छोटी सी बात याद रखना, इंडिया में अभी तक केवल एक ऐसा ही स्टेट है जहाँ पे यूनिफॉर्म सिविल कोड लगा हुआ है और वो केवल गोवा है जहाँ पे यूनिफॉर्म सिविल कोड है। मतलब हर जगह सेम तरह का रूल देखने को मिलेगा, सेम तरह की चीज़ें फंक्शन होंगी, ठीक है।
The DPSP aim to stabilise egalitarian society. अब एगैलिटेरियन सोसाइटी क्या होती है, ठीक है, अब एगैलिटेरियन सोसाइटी का सिंपल सा वर्ड बोलूँ तो आपने सुना होगा राम राज्य, मतलब जहाँ पे सब कुछ अच्छा ही अच्छा हो। हालाँकि ऐसा हो नहीं सकता, ये तो यूटोपिया है, ऐसा होना पॉसिबल नहीं है, बट ऐसी बात करी जाती है। अच्छा, कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन देखते हैं जो रिलेट करते हैं DPSP से, किस तरह के हैं। जो DPSP है वो कंटेन करता है आइडिया को, जो हमेशा हमें हमारे माइंड में रखने चाहिए और उन पॉलिसीज़ को फॉलो करना चाहिए ताकि जो सिटीजन्स हैं उनकी ज़रूरतों को पूरा किया जा सके, ठीक है। DPSP जो है वो कॉन्स्टिट्यूट करता है वेरी कॉम्प्रिहेंसिव वे में social economic and administrative programme करता है, मॉडर्न डेमोक्रेटिक स्टेट करता है। तो जैसे कि आपको पता है कि DPSP जो है वो किसकी बात करता है, वो सोशल और economic एक्टिविटीज़ की बात करता है, ठीक है। DPSP आपके लिए कॉन्स्टिट्यूशन की बातें नहीं करेगा क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन के लिए तो ऑलरेडी फंडामेंटल राइट हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन है, ठीक है। तो DPSP जो है वो किसकी बातें करता है, वो बातें करता है इकोनॉमी की बात करता है, सोशल की बातें करता है, वो वेलफेयर ऑफ स्टेट की बातें करता है। These laws include the legislative and executive organs of the central government, state government, all the local authorities and the public authorities in the country. देखो ये जो यहाँ पे वर्ड है ना लेजिस्लेटिव एंड एग्जीक्यूटिव, ठीक है, ये एक सेम क्वेश्चन UPSC में आया हुआ क्वेश्चन है। UPSC एक और एग्जाम कंडक्ट कराता है सीएपीएफ असिस्टेंट कमांडेंट का, जिसमें एक क्वेश्चन आया हुआ था कि लेजिस्लेटिव और एग्जीक्यूटिव जो होता है, ठीक है, और जो हमारे यहाँ जुडिशरी होता है, तो बेसिकली ये जो एक दूसरे पे इंटरडिपेंडेंट होते हैं, ये किस में मेंशन है, ठीक है, जुडिशरी एग्जीक्यूटिव ये कहाँ मेंशन है। ऑप्शन कुछ इस प्रकार थे कि वहाँ पे फंडामेंटल राइट पूछा गया था, DPSP पूछा गया था, ठीक है, उसके बाद वहाँ पे प्रियम्बल मेंशन था, थर्ड ऑप्शन क्लिक नहीं कर रहा। तो देखो क्वेश्चन कितना इजी वे में पूछा जाता है, बट जब तक आप उसकी एनालिसिस नहीं करोगे, डेप्थ वे में नहीं जाओगे ना, ऐसे एग्जामों में आपको क्वेश्चंस लगेंगे अच्छा ये भी है ये भी है, क्योंकि सब कुछ ऑलमोस्ट एक जैसा ही लगता है जब तक आप उन्हें ढंग से पढ़ते नहीं हो, एक अच्छी अंडरस्टैंडिंग नहीं बनाते हो तो, ठीक है। तो जो लॉ है वो क्या करता है, कहता है कि लेजिस्लेटिव और जो एग्जीक्यूटिव है वो ऑर्गन है किसके, सेंट्रल गवर्नमेंट के, ठीक है। और ये लोकल अथॉरिटी यानी लोकल लेवल पे जो अथॉरिटी होती है उनके सही से काम करते हैं, ठीक है। जैसे कि आपको ऑलरेडी पता होगा सेंट्रल गवर्नमेंट जो होती है हमारे यहाँ, उसके लिए तीन ऑर्गन्स होते हैं, एक लेजिस्लेटिव होता है, एक एग्जीक्यूटिव होता है, एक जुडिशरी होता है। लेजिस्लेटिव जिसे हम क्या कहते हैं, जिसे हम विधायिका कहते हैं, जिसका काम होता है कानून बनाना, ठीक है, है ना। और आपने सुना होगा एक एग्जीक्यूटिव होता है जिसे हम कार्यपालिका कहते हैं, जिसमें हमारे ब्यूरोक्रेट्स आते हैं, I S, I P S, I F S ऐसे सर्वेंट्स आते हैं, ठीक है। बेसिकली रियलिटी में होता क्या है, रियलिटी में जो पॉलिसीज बनाई जाती है वो बनाई तो एग्जीक्यूटिव द्वारा जाती है, कार्यपालिका द्वारा। हम बस कहते हैं कि उनको बनाती कौन है, विधायिका। हालाँकि विधायिका का काम होता है उसे पारित करना, ठीक है, क्योंकि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन एक ऐसा है ना, अगर कोई उसे पढ़ने बैठ जाए तो उसका तो दिमाग खराब हो जाएगा, पता नहीं कहाँ क्या मेंशन कर रखा है, कहाँ क्या मेंशन कर रखा है। तो विधायिका क्या करती है, पास करती है। विधायिका इन द सेंस, आपने संसद का नाम सुना, पार्लियामेंट, कि पार्लियामेंट तीन चीज़ों से मिलकर बनती है।
राज्यसभा, लोकसभा और प्रेसिडेंट यानी राष्ट्रपति। तो जो विधायिका है बेसिकली वो क्या एक तरह की संसद है। संसद का काम होता है कानून को पास करना, बट रियलिटी में पॉलिसीज बना के देता कौन है? पॉलिसीज बना के देते हैं हमारे यहाँ ब्यूरोक्रेट, ठीक है। और ब्यूरोक्रेसी जो होती है, जो ब्यूरोक्रेट होते हैं वो पॉलिसी बना के देते हैं। उसके बाद जो लेजिस्लेचर होते हैं उसको क्या करते हैं, पास करने का काम करते हैं। अगर उसमें कुछ गलत होता है, कुछ चेंज करना होता है, तो उसका काम होता है जुडिशरी, यानी जुडिशरी का काम है अब वो देखेगी कि क्या गलत है क्या सही है और उसके अकॉर्डिंग चीज़ों को चेंज करेगी और चीज़ों को अगर कुछ जोड़ना है तो जोड़ देगी। अच्छा, आगे देखते हैं। They are like a instrument of instruction to the legislature and the executive. अब क्या है DPSP, क्या है बेसिकली DPSP क्या है, एक तरह से इंस्ट्रूमेंट ऑफ इंस्ट्रक्शन है, आदेश देता है लेजिस्लेचर को और एग्जीक्यूटिव को कि आप ऐसे फंक्शन करो और आप ऐसे फंक्शन करो। अच्छा, they aim to realise the ideas of a justice, liberty and equality and fraternity, ठीक है। अब ये क्वेश्चन भी पूछा हुआ है एग्जाम में कि जो जस्टिस है, लिबर्टी, इक्वालिटी, ये वर्ड्स कहाँ मेंशन है, ये मेंशन है DPSP में। इवन ये क्वेश्चन भी पूछा हुआ है कि जो हमने जस्टिस है यानी लिबर्टी, इक्वालिटी, फ्रेटर्निटी, ये हमने कौन से देश से लिया है। जैसे कि आपको पता होगा दो तरह की रेवोल्यूशन हुई है, एक रशियन रेवोल्यूशन हुई है, रूसी क्रांति, और एक फ्रेंच रेवोल्यूशन हुई है। आपने पढ़ा होगा 1917, ठीक है, 1917 में, और आपने पढ़ा होगा 1789, सत्रह सौ नवासी में फ्रांस की क्रांति हुई और 1917 में रूस की क्रांति हुई। तो हमने रूसी क्रांति और फ्रांसीसी क्रांति, इन दोनों क्रांति से कुछ वर्ड्स लिए हैं, जैसे जस्टिस, लिबर्टी, इक्वालिटी, फ्रेटर्निटी, ठीक है। अब आप लोग के पास एक छोटा सा टास्क है कि आप फाइंड आउट करके बताओगे जो जस्टिस, लिबर्टी और फ्रेटर्निटी और इक्वालिटी, ये जो वर्ड लिखे हुए हैं हमारे सामने, तीन प्रकार की जो जस्टिस लिखी हुई है, ये हमने रूसी क्रांति से ली है या फ्रांस की क्रांति से ली है, ठीक है। और जहाँ तक मुझे याद है यूपी पीसीएस के एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान में जस्टिस कितने प्रकार के हैं, ठीक है, a type of a justice in Indian constitution, तो वो तीन प्रकार के हैं, लिबर्टी, इक्वालिटी, फ्रेटर्निटी, ठीक है। economic नाम की कोई जस्टिस होती नहीं है हमारे यहाँ। Okay, they are a non justiciable, thus the state is not compelled to implement them. तो मैंने ऑलरेडी आपको बताया है DPSP नॉन जस्टिशिएबल है, ये नहीं कि आपके साथ कुछ गलत हो रहा है तो आप हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट भाग रहे हो, जी नहीं मेरे लिए कुछ कर दो, तो सीधी सी बात है हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट आपके लिए कुछ नहीं करने वाला इस केस में, ठीक है। They constitute a comprehensive social, economic and administrative programme for a democratic state. तो जो DPSP वो बेसिकली क्या करता है, वो प्रोग्राम चलाता है। किस तरह के प्रोग्राम चलाता है, ऐसे प्रोग्राम चलाता है जिससे देश में क्या हो सके, शांति कायम हो सके, देश के लोगों का भला हो सके, ठीक है। अब डिफरेंस देखते हैं कि फंडामेंटल राइट एंड DPSP के बीच में क्या डिफरेंस है, ठीक है। हालाँकि ये बहुत बार पूछ लिया जाता है क्वेश्चन, ठीक है। हालाँकि ये मेंस का topic है, जो UPSC मेंस होता है जहाँ पे Indian polity का पोर्शन आता है वहाँ पे पूछा जाता है, बट फिर भी स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन कैसे आते हैं मैं बता सकता हूँ आपको। वो आपसे ये पूछ सकते हैं कि एफआर क्या है, नॉन जस्टिशिएबल है, और DPSP क्या है, जस्टिशिएबल है। देखो मैंने दोनों स्टेटमेंट को उल्टा कर दिया, क्योंकि एफआर जो है वो जस्टिशिएबल है और जो DPSP है वो नॉन जस्टिशिएबल है, ठीक है।
DPSP neither confirm any rights nor they impose any duty and they don't create any binding or a legal obligation on a state to implement them, but they are kept on the disposal of the state for their implementation. तो हमने ऑलरेडी जैसे डिस्कस किया कि जो DPSP है वो नॉन जस्टिशिएबल है, एफआर है जो जस्टिशिएबल है, उसके लिए आप कोर्ट जा सकते हो। DPSP बस राज्य में लोगों के कल्याण के लिए, लोगों का भला करने के लिए इंप्लीमेंट किया जाता है। The FR are a negative obligation whereas the DPSP are a positive. हमें जैसे कि पता है कि एफआर नेगेटिव होते हैं और DPSP जो है वो क्या होते हैं, पॉजिटिव होते हैं। आप किस सेंस में नेगेटिव और पॉजिटिव की बात करें, देखो नेगेटिव एफआर क्यों है, क्योंकि आप एफआर में अगर कोई गलती हो रही है तो आप सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट जा सकते हो, पर DPSP में कुछ गलत हो तो आप कहीं नहीं जा सकते, इसीलिए उन्हें पॉजिटिव कहा गया है। ठीक है, आपने सुना होगा कि दो तरह की लिबर्टी होती है, एक लिबर्टी होती है पॉजिटिव, एक लिबर्टी होती है नेगेटिव। ठीक है, तो मैं ना थोड़ा सा इसे डिफाइन करता हूँ, पॉजिटिव और नेगेटिव लिबर्टी क्या होती है। देखो पॉजिटिव लिबर्टी क्या होती है, पॉजिटिव लिबर्टी वो लिबर्टी होती है जिसमें आप अपनी मर्जी से कोई भी काम कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल, आप अपनी मर्जी से कोई भी कपड़े पहनो, क्या आपको कोई बोलता है कि आपने ये कपड़े क्यों पहने हैं क्यों नहीं पहने, तो ये क्या है, पॉजिटिव लिबर्टी है। अब नेगेटिव लिबर्टी क्या होती है, नेगेटिव लिबर्टी वो लिबर्टी होती है जहाँ पे आप कुछ भी करो तो आप पे रिस्ट्रिक्शंस लगा दी जाती है। जैसे आप अगर रोड पे बाइक चला रहे हो तो एक रिस्ट्रिक्शन होती है कि आप 40 और 50 की स्पीड से ज़्यादा बाइक नहीं चलाओगे, कार है 40-50 की स्पीड से कार नहीं चलाओगे ज़्यादा, तो एक रिस्ट्रिक्शंस है ना। तो जो नेगेटिव लिबर्टी होती है वहाँ पे दूसरों की ज़रूरतों का ध्यान रखा जाता है, जिसकी वजह से वहाँ पे रिस्ट्रिक्शंस लगा दी जाती है, पाबंदियाँ लगा दी जाती है। और जो पॉजिटिव लिबर्टी होती है वो हमारी सेल्फ लिबर्टी होती है। ठीक है, जो हम कर रहे हैं केवल उससे केवल हमें ही फ़र्क पड़ेगा, जिसकी वजह से उसमें किसी तरह का रिस्ट्रिक्शंस नहीं होता। ठीक है, obligation which urge the state do to do something constructive for the welfare of a people. तो बेसिकली DPSP बात करता है state से, बोलता है, एक तरह से अर्जी कर रहा है, दरख्वास्त कर रहा है, अपील कर रहा है कि नहीं नहीं आप ऐसा करो, लोगों की भलाई के लिए कुछ करो। अगर जैसे दिल्ली है पॉल्यूशन बढ़ रहा है तो आप कंस्ट्रक्शन साइट बंद कर दो, घर, घरों का काम बंद कर दो। ठीक है, तो इस तरह से चीज़ें करो ताकि क्या हो, वेलफेयर ऑफ अ state हो। FR create a political democracy in the country whereas the DPSP create a social and economic democracy in the country. देखो इसी स्टेटमेंट को एग्जामिनर क्या कर सकता है, घुमा के पूछ लेगा और क्या पूछेगा कि जो DPSP वो क्या करता है, पॉलिटिकल डेमोक्रेसी का काम करता है, और जो एफआर है वो social economic और डेमोक्रेसी के लिए कंट्री में जाना जाता है। तो देखो कितना सिंपल है कि जो एफआर है वो हमेशा कॉन्स्टिट्यूशन से डील करेगा और जो DPSP है ना वो सोशल चीज़ों से डील करेगा। सोशल मतलब कि हमारी सोसाइटी में क्या हो रहा है, समाज में क्या हो रहा है, किस चीज़ की ज़रूरत है हमें। ठीक है, जो एफआर है वो रिप्रेजेंट करता है static feature of the constitution, something which is already been conferred on the individuals, but the DPSP represent the dynamic features of the Dynamic features which are the sure to be the comfort on the citizens in the form of the social and the economic rights. ठीक है, तो जो एफ आर है वो क्या करता है, वो इंडिविजुअल्स की बातें करता है, लोगों को लोगों के राइट्स बताता है कि अच्छा आर्टिकल 19 में ये मेंशन है, आर्टिकल 20 में ये मेंशन है, आर्टिकल 21 में ये मेंशन है। पर DPSP कभी भी लोगों को आर्टिकल्स नहीं बताता, बल्कि DPSP लोगों को ये बताता है कि आपकी ड्यूटीज़ क्या है, आपको किस तरह की ड्यूटीज़ को करना है और किस तरह की चीज़ों से बचना है। अच्छा, अब रिलेशनशिप देखते हैं कि DPSP में और फंडामेंटल राइट्स में किस तरह के रिलेशंस हैं। ठीक है, तो आर्टिकल 37 क्या कहता है DPSP का कि DPSP are a fundamental in the governance of a country and it shall be the duty of the state to incorporate them and apply them into the making of a law. तो आर्टिकल 37 क्या कहता है बेसिकली, आर्टिकल 37 ये कहता है कि राज्य की ड्यूटी बनती है कि राज्य जो कानून बना रहा है, ठीक है, उन्हें लोगों के लिए ढंग से पालन भी करे। यानी जिस तरह का भी कानून बनाया गया है राज्य द्वारा, वो कानून राज्य की भलाई के लिए हो, ताकि लोगों की ज़रूरतें उससे पूरी हो सके। अच्छा, अब मानो अगर ऐसा दिन आ जाए कि DPSP गलती से फंडामेंटल राइट को नीचे दबा दे, मतलब आपको तो पता है कि फंडामेंटल राइट बड़ा है, DPSP छोटा है। ऐसा क्यों? क्योंकि जो फंडामेंटल राइट है वो बेसिकली लीगल है, अगर उसमें कुछ कमी होती है तो आप सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट जा सकते हो, बट DPSP के केस में नहीं जा सकते। तो मानो अगर ऐसा हो कि कभी DPSP फंडामेंटल राइट पे हावी हो जाए तो क्या होगा? करते हैं, ऐसा हुआ है, ठीक है, तीन चार केसेस है हमारे पास, उनसे डिस्कस करते हैं। सुप्रीम कोर्ट का केसेस है, चंपकम दोराईराजन केस है, स्टेट ऑफ मद्रास 1951 का है, जहाँ पे क्या बोला गया था, अगर DPSP क्या करता है फंडामेंटल राइट के ऊपर आके खड़ा हो जाता है, ठीक है, तो उस कंडीशन में क्या होगा? देखो, F R and the case of any conflict F R shall prevail, but it's also held that the F R could be amended for the implementation of the DPSP. Simultaneously parliament made the first amendment. देखो यहाँ पे क्या बोला गया था चंपकम दोराईराजन केस में कि हमेशा बड़ा तो एफ आर रहेगा, बट अगर ऐसा लगता है कि DPSP किसी सही वजह से एफ आर के ऊपर हावी हो रहा है तो क्या करा जाएगा, फंडामेंटल राइट में अमेंडमेंट किया जाएगा। अमेंडमेंट यानी संशोधन किया जाएगा। अमेंडमेंट के लिए भारतीय कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल 368 है, 368, अमेंडमेंट किया जाएगा, जिसके बाद एफ आर की कुछ चीज़ें चेंज कर दी जाएगी, जिसकी वजह से DPSP को नुकसान नहीं होगा और ज़रूरतें भी पूरी हो जाएंगी। तो इसके लिए फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट हुआ था 1951 में, फिर तो आप देख सकते हो फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट हुआ, उसके बाद सेवेंटीन, सेवनटीन्थ हुआ 1964 में। तो ऐसे बहुत सारे अमेंडमेंट एक्ट होते चले गए हैं। अच्छा, एक गोलकनाथ केस हुआ था 1967 में, इसमें क्या बोला था parliament, parliament can't take away of abridge और amend any of the F R by enacting constitutional amendment act. ठीक है, तो यहाँ पे गोलकनाथ केस में कहा गया था कि ऐसा नहीं है कि पार्लियामेंट कोई भी फंडामेंटल राइट ले लेगी, नहीं, ऐसा नहीं कर सकती, एक प्रॉपर मैनर होना चाहिए। ठीक है, इसके बाद दोबारा से फिर एक अमेंडमेंट हुआ, parliament enacted twenty fourth amendment act 1971 and twenty fifth amendment 1971। ये सारे अमेंडमेंट किससे डील कर रहे हैं, DPSP से। ठीक है, By the twenty fourth amendment parliament has the power to abridge और take away any of the F R by enacting constitutional amendment act. ठीक है, तो ट्वेंटी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट हुआ था, उस अमेंडमेंट एक्ट में ये बोला गया था जो पार्लियामेंट है वो किसी भी तरह के लॉ को, कानून को वापस ले सकती है। बट हालांकि आपको याद होगा, आपने केशवानंदा भारती केस सुना होगा, ठीक है, उस केस में बात करी गई थी कि जो कॉन्स्टिट्यूशन है, ठीक है, जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें कभी भी basic फीचर से कभी भी छेड़छाड़ नहीं करी जा सकती, ठीक है। इसे हम जो नेक्स्ट वीडियो लाएंगे ना उसमें कवर करेंगे अच्छे से कि क्या है basic फीचर, क्योंकि अगली वीडियो हमारी एफ आर पे, फंडामेंटल राइट पे है, तो वहाँ पे ऑलरेडी ये चीज़ मेंशन है fundamental right and Kesavananda Bharati case, तो उसे वहाँ पे करेंगे। अभी हम DPSP को फटाफट आगे बढ़ाते हैं। By twenty fifth amendment act article thirty one C was added which declared no law which seeks to implement DPSP specified under Article 39B and C shall be avoided on the ground of the contravention of the FR, Article 14 and Article 19. It also said that no law containing a declaration for a giving a effect to a such a policy shall be questioned in any court on the ground that it does not give any effect to any such a policy. तो आर्टिकल 31C जो जोड़ा गया था कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट करके ट्वेंटी फिफ्थ, उसमें ये बोला गया था कि जो बेसिकली हमारे यहाँ आर्टिकल 39 है, ठीक है, जो हमारे यहाँ फंडामेंटल राइट है 14 और 19 है, तो अगर हम कोई लॉ लेते हैं ना यहाँ से और कोई लॉ उठा के हम ऐड करने की कोशिश करते हैं तो ऐसा नहीं है कि कॉन्स्टिट्यूशन हमसे बोलेगा कि ये गलत है, ये नल एंड वॉइड है, ठीक है, ऐसा नहीं कर सकता कॉन्स्टिट्यूशन हमारे लिए, ठीक है। हालांकि ये केस स्टडीज़ है कि इस आर्टिकल में ये हुआ था, इस अमेंडमेंट में ये हुआ था, ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपके काम के नहीं है, ठीक है। बस ये कि थोड़ी सी डेप्थ एनालिसिस के लिए, ठीक है, जहाँ पे ऐसा लगता है कि कुछ काम का होगा मैं वहाँ पे खुद बताऊंगा आपको, ठीक है, कि ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे ज़्यादा अटेंशन पे करो, ठीक है। अच्छा, थ्योरी ऑफ हार्मोनाइजेशन देखते हैं। अब ये थ्योरी ऑफ हार्मोनाइजेशन है क्या बेसिकली कि सुप्रीम कोर्ट ने ये बोला था कि जो एफ आर है और जो DPSP है दोनों सेम है, दोनों अलग-अलग नहीं है, दोनों बिल्कुल ठीक है। यहाँ पे कुछ इंटरप्रिटेशन करी गई थी जिसमें पहले में ये बोला गया था कि नहीं एफ आर बड़ा है DPSP छोटा है, फिर एक इंटरप्रिटेशन करी गई जिसमें ये बताया गया नहीं एफ आर भी ठीक है DPSP भी ठीक है, दोनों ना तो बड़े हैं दोनों ना तो छोटे हैं, क्योंकि दोनों से मिलकर ही हमारा कॉन्स्टिट्यूशन चल सकता है, दोनों से मिलकर ही हमारी सोसाइटी ढंग से वर्क कर सकती है। तो बेसिकली हमने जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में फीचर्स डाले हैं वो जस्ट because of F R और DPSP के ही हैं, तो ऐसा नहीं कि हम DPSP को हटा दें और एफ आर को हटा दें, ठीक है। अच्छा, ये आर्टिकल्स हैं, इन्हें ना यहाँ पे ढंग से हम डिस्कस करते हैं। जैसे सोशलिस्ट प्रिंसिपल है, कौन कौन से हैं, thirty eight, thirty nine, thirty nine A, forty one, forty two, forty three, forty three A और फोर्टी सेवन, ठीक है। और जो गांधीयन है, गांधीयन प्रिंसिपल क्या है, फोर्टी है, फोर्टी थ्री है, फोर्टी थ्री बी है, फोर्टी सिक्स है, फोर्टी सेवन है, फोर्टी एट है। और जो लिबरल है, ठीक है, फोर्टी फोर है, फोर्टी फाइव है, फोर्टी एट है, फोर्टी एट ए, फोर्टी नाइन है, फोर्टी फोर है, फिफ्टी वन है, ठीक है। तो हम इसे बेसिकली डिस्कस करते हैं कि किस तरह के हैं, ठीक है, ताकि आपको एक आइडिया लगे एग्जाम में क्वेश्चन आए तो आप सीधा बता सको कि क्या होता है। तो सबसे पहले हम इसे शुरू करते हैं सोशलिस्ट से, 38 से शुरू करते हैं। अब 38 है क्या, ठीक है। अच्छा, जो बेसिकली 38 है वो क्या बात करता है, वो बात करता है कि अपॉर्चुनिटी जो है वो सबों को समान मिले, ठीक है। जो Article 38 है जो हमारा सोशलिस्ट के अंदर काउंट होता है, वो बात करता है जो जितने भी अवसर होंगे ना हमारे यहाँ सोसाइटी में, वो सबके लिए समान होंगे। अवसर ऐसा नहीं होगा कि एक किसी अमीर घर में पैदा हुआ है तो उसे ज़्यादा अवसर मिल जाए और एक किसी गरीब घर में पैदा हुआ है तो उसे अवसर ही ना मिले। तो Article 38 किसकी बात करता है? Article 38 की बात, Article 38 बात करता है अपॉर्चुनिटी फॉर ऑल, ठीक है। अब बात करते हैं हम फटाफट Article 39 की बात करते हैं कि Article 39 किस तरह का है, ठीक है। Article 39, तो जो हमारा Article 39 है वो क्या डील करता है कि जो स्त्री और पुरुष हैं, यानी जो मेल और फीमेल है बेसिकली, उन्हें equal pay for equal work मिले, यानी समान कार्य के लिए समान वेतन मिले। यानी जो महिलाएं हैं, जो पुरुष हैं, अगर दोनों काम कर रहे हैं तो दोनों को समान कार्यों के लिए समान वेतन मिले। साथ ही साथ जो बच्चे हैं उनके स्वास्थ्य का ध्यान रखा जाए। ये किसके अंदर है? Article 39 में है। अब बात करते हैं हम Article 39 ए की, ठीक है। तो Article 39 ए किससे डील करता है? Article 39 डील करता है assistant of a legal aid, यानी बात करता है जो हमारे यहाँ जैसे मतलब कि हाई कोर्ट होते हैं, सुप्रीम कोर्ट होते हैं। अब यार हर कोई तो पैसे वाला नहीं होता ना। अब कोई गरीब जाता है हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट, तो यार वो दया याचिका कैसे करे, वो पिटीशन दायर कैसे करे? आपको पता होगा जो लॉयर्स होते हैं, एडवोकेट होते हैं, वो भाई बहुत अच्छा चार्ज करते हैं, पाँच पाँच हज़ार दस हज़ार हो सकता है पैसों वालों के लिए पाँच हज़ार दस हज़ार कुछ ना हो, बट एक गरीब इंसान के लिए जो लिविंग हैंड टू माउथ है, जो रोज़ कुआँ खोदता है और पानी भर के फिर निकाल के पीता है, उसके लिए वो पैसा बहुत है। तो गवर्नमेंट ने क्या करा, गवर्नमेंट ने यही चीज़ ऐड करी DPSP में Article 39 ए से कि जो गरीब होंगे ना उन्हें लीगल एड दिया जाएगा, ठीक है, उनकी मदद करी जाएगी। और किसके द्वारा मदद करी जाएगी? मदद करी जाएगी गवर्नमेंट द्वारा, ठीक है। चलो होप चलो अब हम Article 41 को डिस्कस करते हैं कि 41 क्या है, अनुच्छेद 41 क्या है। अच्छा देखो जो 41 ए है ना वो क्या कहता है, वो सीधी सी बात ये बताता है कि देखो जैसे कि यार मानो अभी हम सारे के सारे यंग हैं, ठीक है, एक दिन आएगा हम बूढ़े भी होंगे, ठीक है, अभी हम यंग हैं तो हमारे पास क्या है, हमें अभी एजुकेशन चाहिए। तो जैसे कि आपको पता होगा इंडिया का वैसे यार इंडिया की पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, तो अगर हमें एजुकेशन चाहिए तो क्यों ना गवर्नमेंट कुछ ऐसा करे जिससे हमें एजुकेशन मिले अच्छे वे में, ठीक है। अगर हम मेडिकल की तैयारी कर रहे हैं, आई I T J E की कर रहे हैं, अगर हम गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, पता आपको कोचिंग कितनी महंगी होती है, तो क्यों ना गवर्नमेंट हमें इनके लिए सपोर्ट दे, ठीक है। साथ ही साथ जब हम बूढ़े हो जाते हैं, ठीक है, बुढ़ापे में होते हैं, तो हमें फ्री में दवाइयाँ मिले, फ्री में मेडिकल हेल्प मिले, असिस्टेंट मिले, तो इन सारी चीज़ों की बात करी जाती है Article 41 में, ठीक है, जो क्या है समाजवादी यानी सोशलिस्ट है, ठीक है। अब हम बात करते हैं Article 42 की, ये किससे डील करता है, ठीक है।
जो 42 है वो बात करता है एक ऐसी कंडीशन की जहाँ पे जो व्यक्ति है, ठीक है, उसे मेंटली, मतलब वो मेंटली अपने आप को एक अच्छे वातावरण में रख सके, ठीक है। जैसे कि आपने देखा होगा कि कोई फीमेल है, वो किसी वर्क प्लेस पे जाती है जहाँ पे 10 मेल हैं और एक फीमेल है, तो आपने देखा होगा उस फीमेल के साथ बहुत अलग तरह से बिहेव किया जाता है, ठीक है, जिससे उसे क्या फील होता है कि मेरे साथ तो यहाँ पे गलत हो रहा है, ठीक है। तो DPSP के अंदर जो हमारा 42 आर्टिकल है इसमें ये इंक्लूड किया गया है कि जो वर्क प्लेस है, ठीक है, वहाँ पे ढंग से क्या करा जाए, जस्टिस किया जाए, ढंग से इक्वालिटी को फील कराया जाए, ताकि कोई भी ये ना सोचे कि मैं छोटा हूँ और मैं बड़ा हूँ, ठीक है। अच्छा, अब हम बात करते हैं फटाफट 43 को। आर्टिकल 43 क्या है, ठीक है। अच्छा, जो बेसिकली आर्टिकल 43 है वो क्या बात करता है, आर्टिकल 43 जो बात करता है वो लेबर्स के लिए बातें करता है कि जो लेबर्स है उनका जो वर्किंग कंडीशन है वो अच्छा होना चाहिए, उनकी जो लाइफ है वो अच्छी होनी चाहिए, सोशल वे में, कल्चरल वे में उन्हें एक अच्छे अवसर मिलने चाहिए। ये नहीं है कि वो हमेशा काम ही करते रह जाएं, उन्हें अपनी लाइफ को भी इंजॉय करने का मौका ना मिले। तो इक्वल होना चाहिए, सबको ये मौके मिलने चाहिए, ठीक है। अच्छा, अब हम बात करते हैं 43 ए की बात करते हैं। 43 ए किससे डील करता है? 43 ए डील करता है इंडस्ट्री से, ठीक है। जो इंडस्ट्री होती है वहाँ पे किस तरह से काम होना चाहिए, ठीक है, किस तरह से जो वर्कर्स है वो किस तरह से पार्टिसिपेट करें, ठीक है। लास्ट है हमारा सोशलिस्ट में, और वो क्या है, 47। तो हमारा 47 क्या है, हमारा जो 47 है वो बेसिकली डील करता है न्यूट्रिशन से, कि जो लोग हैं, ठीक है, उनका जीवन स्तर बढ़े, उनकी बेसिक नीड्स पूरी हो, ठीक है। और वो बेसिक नीड्स कैसे पूरी होगी, जब वो प्रॉपर न्यूट्रिशन लेंगे, प्रॉपर पोषण लेंगे शरीर में, ठीक है। तो इन सारी चीज़ों की बात करी जाती है, ठीक है। अब हम बात करते हैं गांधीयन की, कि गांधीयन प्रिंसिपल क्या है। तो बेसिकली गांधीयन प्रिंसिपल शुरू करते हैं। जो गांधीयन प्रिंसिपल में पहला आर्टिकल है वो क्या है, 40। जैसे कि आपको पता होगा महात्मा गांधी यार सिंपल सी पर्सनैलिटी, उनका क्या मानना था कि जो करो स्वदेशी करो, भारत के अंदर करो, तो कुछ इसी तरह की विचारधाराएं ली गई हैं। तो जो आर्टिकल 40 है उसके अंदर गांधी जी ने किसकी बात करी है, उसके अंदर गांधी जी ने बात करी है, वो करी है ग्राम पंचायत की, कि हमारे यहाँ ग्राम पंचायत कैसी होनी चाहिए, उनका वर्क कैसा होना चाहिए, ठीक है। अच्छा, अगला आर्टिकल क्या है इसमें, अगला आर्टिकल है 43। अच्छा, 43 में क्या है, 43 में गांधी जी ने जो बात करी है वो स्मॉल इंडस्ट्री की बात करी है, यानी एमएसएमई। जैसे आप कहते हो ना आज के समय एमएसएमई ग्रुप होते हैं, कुटीर उद्योग होते हैं, छोटे उद्योग, कुटीर उद्योग मतलब एमएसएमई उद्योग क्या है, जैसे आपने सुना होगा जो फूल होते हैं, जब फूल सूख जाते हैं जो फूल होते हैं जब वो सूख जाते हैं तो हम उससे अगरबत्ती बनाते हैं, ठीक है। या छोड़ो आप बाँस को देखा होगा, बाँस को फाड़ के हम कुछ हैंडीक्राफ्ट की चीज़ें बना लेते हैं। तो गांधी जी कुटीर उद्योग की बातें करते हैं, जैसे सूत काटना, धागा काटना, ठीक है, ऐसी चीज़ों की बातें करते हैं। अच्छा, अगला आर्टिकल देखते हैं क्या है। अगला आर्टिकल है फोर्टी थ्री बी। अच्छा, फोर्टी थ्री वी में क्या इंक्लूड है? फोर्टी थ्री वी में महात्मा गांधी ने जो बात करी है वो बात करी है कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ की बात करिए, ठीक है, सहकारी समितियों की बात करिए कि किस तरह से उनका मैनेजमेंट होना चाहिए, किस तरह से हम सेल्फ हेल्प ग्रुप बना सकते हैं, आपस में एक दूसरे की मदद कर सकती हैं, ठीक है। अच्छा, फोर्टी सिक्स, फोर्टी सिक्स में क्या इंक्लूड है? फोर्टी सिक्स में जो है बेसिकली गांधी जी ने ना शेड्यूल ट्राइब, शेड्यूल कास्ट और जो वीकेस्ट सेक्शन ऑफ सोसाइटी थे उनको इकोनॉमिकली हेल्प देने की बात करी थी। जो अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, ठीक है, पिछड़े हुए लोग थे, उनकी मदद करने की बात करी गई है गांधी जी द्वारा, ठीक है। अच्छा, बात करते हैं नेक्स्ट फोर्टी सेवन क्या है। तो जो फोर्टी सेवन है इसमें बेसिकली बात करी गई है इंटॉक्सिक चीज़ों की। अब इंटॉक्सिक चीज़ें क्या होती है, जैसे कि आपको पति, पता है नशीले पदार्थ जैसे दारू, ठीक है, या चरस या गांजा। तो गांधी जी ने कहा ऐसी चीज़ों का सेवन नहीं करना चाहिए, do not consume these kind of a things, ठीक है, जो हमारी हेल्थ के लिए अच्छी नहीं है, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट आर्टिकल क्या है गांधीयन प्रिंसिपल में, वो है आर्टिकल फोर्टी एट। और आर्टिकल फोर्टी एट क्या कहता है? आर्टिकल फोर्टी एट कहता है कि slaughtering of animals should be a ban. मतलब जैसे कि गाय हो गई, ठीक है, या बकरी हो गई, बैल हो गई, ठीक है, तो दूसरे किस्म के हो गए प्राणी हो गए, इनका ना मतलब इनको मारना गलत है, ठीक है, बल्कि इनका सुधार करना चाहिए। जैसे कि गाय है, गाय आपको दूध देती है, बकरी दूध देती है, बैल खेती के काम में आता है, तो हमें ना स्लॉटर नहीं करना चाहिए, इन्हें मारना नहीं चाहिए, ठीक है। तो बेसिकली ये सारी चीज़ें हैं जो गांधीयन प्रिंसिपल में डिस्कस करी गई है। अच्छा, नेक्स्ट हमारा क्या है? नेक्स्ट हमारा लिबरल बौद्धिक सिद्धांत, हम उसे डिस्कस करते हैं क्या है उसके अंदर। अच्छा, हम देखते हैं लिबरल के अंदर क्या है। लिबरल नोशन में फटाफट पढ़ते हैं क्या है। तो जो लिबरल में पहला आर्टिकल है हमारा वो क्या है, आर्टिकल फोर्टी फोर। और सबसे इंपॉर्टेंट अगर आर्टिकल कोई है तो आर्टिकल फोर्टी फोर है, ये बात याद रखना। आर्टिकल फोर्टी फोर क्या है डिस्कस करते हैं। आर्टिकल फोर्टी फोर को कहते हैं सिविल कोड, ठीक है, जिसे सिंपल सी भाषा में कहें तो हम कुछ ऐसा कहें जो सबके लिए हो, ठीक है, ठीक है। अब हम बात करते हैं पहले सिविल कोड क्या है, एक बार इसे कहते हैं समान नागरिक संहिता। इसका मतलब क्या है कि एक ऐसा रूल जो पूरे देश में सेम हो, हालाँकि ऐसा आज तक पॉसिबल नहीं है। इंडिया के अंदर एक ही ऐसा स्टेट है जिसने अभी तक आर्टिकल फोर्टी फोर को पूरी तरह से इंप्लीमेंट किया है, वो है केवल गोवा। गोवा एकमात्र एकमात्र राज्य है भारत का जिसके अंदर सिविल कोड लगा हुआ है, यूनिफॉर्म सिविल कोड लगा हुआ है। और ये यूनिफॉर्म सिविल कोड क्या है, इसका मतलब ये है कि पूरे गोवा में सेम तरह के रूल्स मिल जाएंगे आपको देखने के, मतलब सेम तरह की चीज़ें फंक्शन होती हुई दिख जाएंगी। हालांकि ऐसा नहीं है यहाँ पे कि आपको दिखेगा दिल्ली में कोई अलग फंक्शन होता है, हरियाणा में जाओ किसी अलग प्रकार से चीज़ें होती हैं, यूपी में जाओ किसी अलग प्रकार से होती है। तो शायद ये चीज़ होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। अच्छा, अगला आर्टिकल कौन सा है? अगला जो आर्टिकल है वो है फोर्टी फाइव। फोर्टी फाइव किससे डील करता है? जो फोर्टी फाइव आर्टिकल है वो डील करता है जो बच्चे हैं सिक्स टू लेके फोर्टीन ईयर तक के जो बच्चे हैं उनके लिए राइट टू एजुकेशन की बात करता है, और वो भी एब्सोल्युटली फ्री, यानी निःशुल्क शिक्षा की बात करता है आर्टिकल फोर्टी फाइव, ठीक है। अच्छा, एक बात याद रखना कि जो निःशुल्क शिक्षा है, ठीक है, राइट टू एजुकेशन है, फ्री राइट टू एजुकेशन है, ये DPSP के अंदर भी इंक्लूड होता है, फंडामेंटल राइट के अंदर भी होता है, ठीक है, और ये साथ साथ प्रीएम्बल में भी होता है, ठीक है। तो ये बात याद रखना, ये चीज़ें तीनों में आती है, ठीक है। और ये क्वेश्चन SSC के एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन था, जिसमें ये पूछा गया था जो राइट टू लिबर्टी है, राइट टू लिबर्टी सॉरी, जो राइट टू एजुकेशन है वो संविधान के किस अनुच्छेद में आता है, ठीक है। तो जो इंपॉर्टेंट अनुच्छेद हैं, आर्टिकल्स हैं, वो भी आपसे पूछ लिए जाते हैं, तो इसे स्टार मार्क कर लेना, एक 44 को आर्टिकल 44 और एक आर्टिकल 45, ठीक है। अच्छा, अगला आर्टिकल देखते हैं क्या है। अगला आर्टिकल है हमारा 48। अब 48 आर्टिकल क्या है जी, करते हैं डिस्कस। 48 आर्टिकल जो बात करता है वो कहता है जो हमारा एग्रीकल्चर है और जो एनिमल हस्बेंड्री है, यानी जो कृषि है और जो पशुपालन है, उसे हम टेक्नोलॉजिकल वे में ठीक करेंगे, मॉडर्नाइज करेंगे, मतलब एनिमल हस्बेंड्री को और एग्रीकल्चर में नई नई टेक्निक्स का यूज़ करेंगे, जिसकी मदद से हमारे यहाँ क्या होगा, एग्रीकल्चर अच्छा होगा, एनिमल हस्बेंड्री अच्छी होगी, ठीक है। अच्छा, अब हम बात करते हैं 48 ए क्या है। जो हमारे यहाँ 48 ए है, ये भी याद रखना इंपॉर्टेंट है। 48 ए, 48 ए जो है ये डील करता है हमारे यहाँ एनवायरनमेंट से, जो हमारे यहाँ एनवायरनमेंट लॉज हैं, ठीक है, जो नेचर है उससे डील करता है। तो एक बात याद रखना, जो हमारे यहाँ 48 ए है, एनवायरनमेंट है, ये DPSP में भी शामिल है, फंडामेंटल राइट में भी शामिल है, और जो हमारे यहाँ फंडामेंटल ड्यूटीज़ है उसमें भी शामिल है, ठीक है। अच्छा, अब अगला आर्टिकल देखते हैं क्या है। अगला आर्टिकल है 49। अच्छा, 49 के अंदर क्या इंक्लूड है? 49 के अंदर जो इंक्लूड है उसके अंदर दे रखा है जो हमारे यहाँ बेसिकली हिस्टोरिकल चीज़ें हैं, यानी जो हमारे नेशन के लिए बहुत ज़्यादा चीज़ें हैं जो ज़रूरी है। जैसे कि हम हमारे यहाँ हेरिटेज की बात करते हैं, हेरिटेज एग्जाम्पल के तौर पर अगर मैं बोलूँ लाल किला, ताजमहल, ठीक है, ये सारी चीज़ें क्या हैं, ये सारी वो चीज़ें हैं जो हम सभी के लिए हैं, ठीक है, हमारी राष्ट्रीय धरोहर है, ठीक है। तो इन सभी चीज़ों का ध्यान रखा जाए, इसके बारे में बात करी जाती है आर्टिकल 49 के अंदर। अब बात करते हैं आर्टिकल 50 क्या है। तो आर्टिकल 50 के अंदर जो चीज़ें हैं वो डिस्कस क्या करी गई है, वो डिस्कस ये करी गई है कि जो न्यायपालिका और जो कार्यपालिका है वो एक दूसरे से सेपरेट है, ठीक है, कि जो जुडिशरी है और जो एग्जीक्यूटिव है they are separate from each other, ठीक है। राज्य की लोक सेवाओं में, मतलब स्टेट सर्विसेज में जो जुडिशरी है वो एग्जीक्यूटिव से अलग है, सेपरेट है। और ये क्वेश्चन पूछा हुआ है UPSC के एग्जाम में, जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया था, ठीक है। अब बात करते हैं अगला 51, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बहुत बार इससे क्वेश्चन आया है, 50 भी इंपॉर्टेंट है, इससे भी क्वेश्चन आया है, 51 से तो बहुत बार आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। 51 में बात करी जाती है इंटरनेशनल पीस एंड सिक्योरिटी की, अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा की बात करी जाती है आर्टिकल 51 में, जो बहुत बार क्वेश्चन आता है, ठीक है। अच्छा, अब बेसिकली हमारे पास आगे जो है इन्हीं आर्टिकल्स को हमने डिस्कस करा हुआ है, देखते हैं उन्हें क्या है, ठीक है। आर्टिकल 38, अब 38 आर्टिकल किससे डील करता है, ये हमने ऑलरेडी पीछे डिस्कस कर लिया है कि हमारा आर्टिकल 38 किससे डील करता है, कि अपॉर्चुनिटी ऑफ अ वर्क की बात करता है, ठीक है, सबको अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए वर्क के लिए, ठीक है। अच्छा, to minimise inequalities in income status, ठीक है, facilities एंड opportunities, सबको समान तरह की तनख्वाह मिल जाए, ठीक है। अब समान तरह की तनख्वाह ये नहीं है कि सबको बराबर ही दे दोगे, ऐसा पॉसिबल नहीं है। It means depend on their talent, कि लोगों में जिस तरह का टैलेंट है उसके हिसाब से वो अपनी अर्निंग रखे। तो आपको पता होगा forty fourth constitutional amendment act 1978 से हमारा एक फंडामेंटल राइट, जिसे हम क्या कहते थे, राइट टू प्रॉपर्टी, उसे कॉन्स्टिट्यूशनल राइट से लीगल राइट का दर्जा दे दिया गया है, यानी संवैधानिक कानून से उसे, संवैधानिक अधिकार से उसे कानूनी अधिकार का दर्जा दे दिया गया है। अच्छा, आर्टिकल 39 देखते हैं फटाफट क्या है, ठीक है। अच्छा, आर्टिकल 39 हमने पढ़ा था कि to promote the equal justice and the provide free legal aid to the poor, कि इक्वल जस्टिस देना सभी को, ठीक है, गरीबों को, सबों को समान स्तर का जस्टिस देना। कब जोड़ा गया था, याद रखना इंपॉर्टेंट है। अगर अमेंडमेंट पूछते हैं, फोर्टी सेकंड अमेंडमेंट एक्ट 1976। और एक बात और याद रखना, जो फोर्टी सेकंड अमेंडमेंट है यानी बयालीसवां संविधान संशोधन है, उसे मिनी कॉन्स्टिट्यूशन कहा जाता है, छोटा लघु संविधान कहा जाता है, ठीक है। अच्छा, आर्टिकल 40 देखते हैं क्या है। आर्टिकल 40 क्या है, seventy third and seventy fourth amendment act हुआ था कॉन्स्टिट्यूशन का, जिसने क्या करता है, कॉन्स्टिट्यूशनली बैक किया था फ्रेमवर्क ऑफ DPSP को, ठीक है। Seventy third and seventy fourth amendment act क्या था, मैं फटाफट आपको बता देता हूँ थोड़ा सा टाइम लेके। सेवेंटी थर्ड जो अमेंडमेंट एक्ट था, इससे पंचायत, और सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट से म्यूनसिपैलिटी यानी एमसीडी, पंचायतों को गाँव में शुरू किया गया, और चौहत्तरवें अमेंडमेंट एक्ट से म्यूनसिपैलिटीज को शहर में शुरू किया गया। बेसिकली ये जो अमेंडमेंट एक्ट हुआ था ये 1992 में हुआ था, और किसकी सिफारिश पे हुआ था, पी के थुंगन समिति की सिफारिश पे हुआ था, याद रखना, ठीक है। अच्छा, आर्टिकल 41 क्या है, आर्टिकल 41 करता है secure a right of a work, education and the public assistant of in a case unemployment, old age, sickness and disablement, कि आपको सही तरह की एजुकेशन मिलेगी, अगर आप बूढ़े हो तो आपको दवाइयाँ ये सारी चीज़ें देने का काम सरकार का है, इसकी बात करी जाती है, ठीक है। आर्टिकल 42 देखते हैं क्या है। आर्टिकल 42 बेसिकली किससे डील करता है, आर्टिकल 42 कर रहा है deal to make a provision for a just and the human condition, ठीक है, कि आपको एक ऐसी कंडीशन मिले जिसमें आप बहुत अच्छे से वर्क कर सके। और मैटरनिटी रिलीफ, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि किसी प्लेस पे जहाँ पे दस वीमेंस वर्क, सॉरी दस मेल वर्क कर रहे हो और एक फीमेल वर्क कर रही है, तो आपको उस फीमेल को इन्फीरियर फील नहीं कराना है, इन्फीरियर कि आप इनसिक्योर हो यहाँ पे, बल्कि आपको सिक्योर फील कराना है, यही काम बनता है राज्य का, ठीक है। और मैटरनिटी रिलीफ आपको पता ही होगा, जो मदर होती है उन्हें प्रेगनेंसी के टाइम पे एक अच्छा खासा रिलीफ मिलता है, छुट्टियाँ मिल जाती हैं, ठीक है।
आर्टिकल 43 देखते हैं, सिक्योर करना लिविंग वेजेस को, डिसेंट स्टैंडर्ड ऑफ लाइफ को, सोशल एंड कल्चर Opportunities को सभी वर्कर के लिए, ठीक है। लिविंग वेज का मतलब क्या होता है? Different from a minimum wage, which means where minimum wages to a sustain basic needs like a food, shelter and the clothing. जैसे कहते हैं ना मूलभूत आवश्यकताएं, basic नीड्स का पूरा होना, रोटी कपड़ा मकान होगी, मेडिसिन होगी, ठीक है, हेल्थ हो गया, एजुकेशन, ये सारी चीज़ों का आना, ठीक है। अच्छा, ठीक है, step secure a participation of a workers in the management of industries, ठीक है, इंडस्ट्री के मैनेजमेंट में वर्कर्स का पार्टिसिपेट करवाना, प्रमोट करना कॉटेज इंडस्ट्री को, ठीक है, गांधीयन प्रिंसिपल है, जहाँ पे भी कुछ ऐसी चीज़ आता है ना जो बहुत छोटे स्तर पे और गांव से जुड़ी हुई है, जैसे कॉटेज इंडस्ट्री को बढ़ावा देना, कुटीर उद्योगों को बढ़ावा देना, पशुओं का भला करना, ठीक है, जनता की ज़रूरतों को पूरा करना, तो ये सारे गांधीयन की, गांधीयन प्रिंसिपल की विचारधारा है। एग्जामिनर आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है, एक वो आपसे स्टेटमेंट दे के बोल देगा कि equal pay for equal work वाला बोल देगा, देन आपसे वो बोल देगा कि ग्राम पंचायत जो होती है, जो म्यूनसिपैलिटीज़ होती है, इनको बढ़ावा दिया जाए। अगला आपसे इंटरनेशनल सिक्योरिटी और पीस के लिए बोल देगा, और वो आपसे ये बोल देगा कि इनका, इनको फिलिंग द ब्लैंक्स के अकॉर्डिंग, यानी इनका मिलान करो, कौन सा किससे, समाजवादी से, गांधीवादी से, उदारवादी से, then it will become a typical. But अगर आपने इसे थोड़ा सा भी लॉजिकल वे में पढ़ा है ना, आप एलिमिनेशन मेथड के अकॉर्डिंग पहुंच जाओगे, ठीक है। अच्छा, प्रमोट करना voluntary formation of autonomous functioning democratic control and the professional management of a cooperative societies added by 1907 constitutional amendment act. तो कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ आपको पता ही है किस तरह की सोसाइटीज़ होती है, जो लोगों की मदद से ही सारा काम पूरा करती है, ठीक है। अच्छा, 44 क्या है, इसको तो मैंने बताया था, यूनिफॉर्म सिविल कोड बहुत इंपॉर्टेंट है, इंडिया के एक ही स्टेट में आज तक है, गोवा में। इसका मतलब है सभी जगहों पे सेम तरह का रूल बना देना। आर्टिकल 45 क्या है, जैसे आपको बताया था कि एजुकेशन से डील करता है 2002 में राइट टू एजुकेशन, जो 6 से 14 साल के बच्चे उन्हें राइट टू एजुकेशन मिला हुआ है कंपलसरी। एक बात यहाँ नोट करने वाली है जिसे याद रखना, ये जो राइट टू एजुकेशन है ना 14 साल तक के बच्चों तक, ये इंडियन ही नहीं, अगर कोई फॉरेनर है, उसका कोई बच्चा है ना, तो उसे भी अधिकार मिला हुआ है। यानी कोई ब्रिटिशर है, कोई फॉरेनर है, अगर उनका जो बेबी है 6 से 14 वर्ष तक, उन्हें भी फ्री लीगल एजुकेशन का अधिकार है, राइट है इंडिया के अंदर, ठीक है। आर्टिकल 46 क्या है, तो आर्टिकल 46 बेसिकली एस सी एस टी के वेलफेयर की बात करता है कि एस सी एस टी जो है उनको किस तरह से बढ़ावा दिया जाए, ठीक है। 48 की बात करते हैं, जैसे हमने बात करी थी काउ स्लेटरिंग, ठीक है, काउ मिल्चिंग, यानी कुल मिला के हमें जो हमारे दुधारू पशु हैं इनका भला करना है, अच्छा करना है, काउ स्लॉटरिंग, गाय को नहीं काटना, मारना नहीं है, ऐसी चीज़ें नहीं करनी है, ठीक है। अभी कौन से प्रिंसिपल है सुन के ही समझ आ रहा है, गांधीयन प्रिंसिपल है, क्योंकि हमने ऑलरेडी अच्छे से डिस्कस कर लिया है। To protect and improve the environment and the safeguard of a forest and a wild life. तो आपको पता होगा इंडिया एक ऐसी कंट्री है जिसने एनवायरनमेंट पे भी लॉ बना रखा है। To organise the agriculture and animal husbandry on the modern and the scientific lines.
तो हमारे एनिमल हस्बेंड्री को अच्छा किया गया साइंटिफिक वे में, ठीक है। Article 49 to protect the monuments, places and the object of artist artistic historic interest which declare to be the national interest, ठीक है। जो नेशनल इंटरेस्ट की चीज़ें हैं ना वो सबों के लिए, ये नहीं कि आप उन्हें अलग कर दोगे, नहीं जी हमारा थोड़ा ना है, सरकार का है, सरकार का नहीं है, सबका है और सबका समान है, ठीक है। अच्छा 50 क्या है, 50 की हमने बात करी थी कि ऑलरेडी प्रीवियस में पूछा हुआ क्वेश्चन है कि जो जुडिशरी है वो एग्जीक्यूटिव से सेपरेट है स्टेट सर्विस में, ठीक है। अच्छा आर्टिकल 51 किसकी बात करता है, इंटरनेशनल पीस एंड सिक्योरिटी की बात करता है, बहुत बार क्वेश्चन आता है, बहुत बार, ठीक है। अच्छा आगे आप लोगों के लिए कुछ क्वेश्चंस हैं, उन्हें डिस्कस करते हैं फटाफट। क्वेश्चन क्या है, ठीक है, दो तीन सेकंड का टाइम लेके इस क्वेश्चन को एक बार पॉज करके देख लो क्वेश्चन क्या है। अच्छा मैं अब इसे रीड करता हूँ, आपने पॉज करके देख लिया होगा। Which among of the following part of the constitution of India include the concept of welfare state. देखो हालांकि इसका आंसर तो अब आपको मजाक ही लग रहा होगा क्योंकि इतनी देर से हम डिस्कस क्या कर रहे हैं, preamble, fundamental right, directive principle और फोर्थ शेड्यूल। इतनी देर से हम क्या डिस्कस कर रहे हैं जी, प्रियम्बल डिस्कस कर रहे थे जी नहीं, प्रियम्बल का जिक्र कर रहे थे लेकिन प्रियम्बल तो हम डिस्कस कर ही नहीं रहे इस topic पे। फंडामेंटल राइट कर रहे हैं जी, डिस्कस किया लेकिन फंडामेंटल राइट थोड़ा ना चल रहा है, क्या चल रहा है यहाँ पे जी, DPSP चल रहा है, ठीक है। तो जो प्रियम्बल है, जो फंडामेंटल राइट है वो इसका आंसर नहीं है क्योंकि जो welfare state है वो DPSP के अंदर इंक्लूड है, ठीक है। अच्छा अगला क्वेश्चन देखते हैं, फिर दो तीन मिनट का, हाँ दो तीन सेकंड का पॉज लेके आप क्वेश्चन को पढ़ लो एक बार, ठीक है। बेसिकली क्वेश्चन क्या है, अच्छा आर्टिकल 36 to 51 of our constitution are related to which of the following. तो जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है उसके अंदर जो आर्टिकल है, आर्टिकल 36 से लेके इक्यावन, वो किससे डील करता है, तो हमें ये भी पता है। फिर घुमा के वही चीज़, अच्छा क्या ये फंडामेंटल राइट से डील करता है, नहीं यार वो तो डील ही नहीं करता, उसके तो आर्टिकल ही अलग है। अच्छा क्या फंडामेंटल ड्यूटी से डील करता है, जी नहीं, इसके लिए तो एक ही आर्टिकल है 51 ए, ठीक है। अच्छा यूनियन एग्जीक्यूटिव, ये तो एक अलग ही बात हो गई यहाँ पे। तो कुल मिला के फिर आंसर क्या मिल गया हमें, DPSP इसका आंसर है, ठीक है। ये क्वेश्चन वो है जो प्रीवियस ईयर एग्जामों में आए हुए क्वेश्चन है। अच्छा थर्ड क्वेश्चन क्या है कि directive principle of a state policy are like a cheque on a bank payable at the convenience of a the bank, who made this observation. ये जो स्टेटमेंट है कि जो DPSP है वो एक तरह का चेक है बैंक में, जब मन करे आप निकाल लो, पे करवा लो, कैश करवा लो, ये किसने बोला था, ठीक है। तो इसे पंडित जवाहरलाल नेहरू ने बोला था, जी नहीं, वो तो हमारे क्या थे पहले पीएम थे इंडिया के। Doctor B R Ambedkar drafting committee के हेड थे, के एन मुंशी कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली में मेंबर थे, के टी शाह भी। तो इसको किसने दिया है आंसर, के टी शाह ने बोला है कि जो DPSP है वो एक तरह से चेक है, ठीक है, जब मन करे कैश करवा लेना जाके, ठीक है।
अच्छा, which among of the following is a correct regarding directive principle, ठीक है। अच्छा, डायरेक्टिव प्रिंसिपल क्या है? पॉजिटिव है, नेगेटिव है, जस्टिशिएबल है, नन ऑफ दी अबव। अच्छा, एक छोटी सी चीज़ पता है, examiner none of the above maximum time है, ऑल टाइम नहीं कहूँगा बट मैं कहूँगा 90% examiner none of the above option कब डालता है? जब उसे लगता है थर्ड ऑप्शन के बाद फोर्थ ऑप्शन क्रिएट हो ही नहीं रहा है, ऐसा ही होता है मैक्सिमम। तो ऊपर वाले तीन में से क्या आंसर हो सकता है? अच्छा, हमें पता है जो DPSP है वो जस्टिशिएबल तो नहीं है, ठीक है, यानी उसके लिए आप कोर्ट तो नहीं जा सकते। हमने पढ़ा था कि DPSP क्या है, पॉजिटिव है, नेगेटिव तो क्या था, फंडामेंटल राइट था, तो इसका आंसर क्या हो गया, पॉजिटिव इंजेक्शन, ठीक है, यानी हमारे संविधान में पॉजिटिव वे में कार्य करने की बात करता है। अब देखते हैं फिफ्थ क्या है, the doctrine of the harmonious construction was propounded by the Supreme Court in which of the following case. अच्छा, वो कौन सा केस था जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा था कि जो DPSP है, ठीक है, वो एक तरह से कंस्ट्रक्टिव वे में, मतलब वो जो DPSP है वो एफआर के साथ मिलकर ही काम करता है, वो केस कौन सा केस था जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने ऐसा कहा था, ठीक है। अच्छा, केरला एजुकेशन बिल केस, चलो Venkat Raman case versus Madras, Golaknath versus state of Punjab, Kesavananda Bharati case. Kesavananda Bharati case तो हमने डिस्कस ही नहीं किया था, तो हम इसे हटा देते हैं फिलहाल। हालांकि ये फैक्चुअल क्वेश्चन अगर आपको आता है तो आप इसका आंसर दोगे और नहीं आता तो नहीं देंगे। और एग्जाम में एक सबसे बड़ी समझदारी ये होती है, ऐसा नहीं कि हमें हर क्वेश्चन आता है और हमें हर क्वेश्चन के लिए आंसर देना ही है, बल्कि हमें ये भी सीखना जरूरी है कि हमें किस क्वेश्चन का आंसर नहीं देना है, क्योंकि मैक्सिमम जो एग्जाम होते हैं इस लेवल के उनकी कट ऑफ ही 50% जाती है। तो हर क्वेश्चन आप करके सिलेक्शन नहीं लोगे बल्कि बाहर हो जाओगे। कम से कम करो बट एक्यूरेसी के साथ करो, ठीक करो। तो फैक्चुअल क्वेश्चन है, इसका आंसर है ए, केरला एजुकेशन बिल 1957 वन केस, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, which among of the following is not a valid reason for slow implementation of the directive principles of the state policy. ठीक है, क्वेश्चन है कि इनमें से कौन सा रीजन नहीं है जिसकी वजह से जो directive principle of a state policy है वो बहुत धीरे तौर पे इंप्लीमेंट किया जाता है। ठीक है, अच्छा देखते हैं क्या है, lack of a political will. ठीक है, तो आपने देखो पॉलिटिकल विल तो यहाँ पे ना के बराबर है, इंप्लीमेंट ही नहीं है वो तो। ठीक है, अच्छा lack of a social will देखते हैं इसे, लैक ऑफ अ रिसोर्सेज, देखो ऐसा कभी नहीं बोल सकते हम कि हमारे यहाँ लैक ऑफ रिसोर्सेज नहीं है, हमारे यहाँ रिसोर्सेज बहुत है। ठीक है, vast area of a country, नहीं ये भी गलत है, इंडिया का एरिया सबसे वास्ट थोड़ा है, इंडिया से तो बहुत बड़ी कंट्रीज है, चाइना इंडिया से बड़ी है लैंड में, ठीक है, अमेरिका बड़ी है, कनाडा बड़ी है, रशिया बड़ी है, तो क्या वहाँ पे ऐसी चीज़ें देखने को नहीं मिलती? नहीं। तो सबसे बड़ी बात है lack of a social will, लोगों की सामाजिक विल, ठीक है, विल का मतलब होता है इच्छा, लोगों की सामाजिक जो इच्छा है वो ठीक नहीं है, लोग चाहते ही नहीं है कि ऐसा करें, ठीक है, लोग in the sense of government की बात कर रहे हैं, ठीक है। अच्छा आगे देखते हैं, Which of the following articles under part 4 article 36 to 51 contain the directive principle of a state policy that includes scope of a Gandhian principle. देखो आगे ना बात, अब हमने बात करी थी वहाँ पे हमने आर्टिकल पढ़े, अब यहाँ पे क्वेश्चन पूछ लिया इनमें से कौन से गांधीयन आर्टिकल्स हैं, ठीक है। अब से इसमें आपको क्या करना है, कुछ नहीं करना जी, एलिमिनेशन मेथड का फॉलो करो। आर्टिकल 51 पढ़ा था हमने, किसमें पढ़ा था, ये तो हमने पढ़ा था जी लिबरल में, तो 51 काट दो। अब बचते हैं हमारे पास तीन ऑप्शन, ठीक है। अच्छा अब मुझे एक बात बताओ, क्या जो ए बी सी ऑप्शन है, तो क्या एग्जामिनर ने हमें एक ही क्वेश्चन दिया जिसमें हमने उसने, जिसमें उसने क्या बोला 47 ओनली, तो यार ओनली वर्ड जहाँ पे आए ना मैक्सिमम वो अनट्रू होता है एग्जाम में, तो हम एक तरह से अप्रोच लेके इसे कट करते हैं। अब बचा दो, हमें पता है 44 तो सॉरी 40 तो है, ये तो हमें पता चल गया। अब हमारा डाउट बनता है इन दो क्वेश्चंस पे। अच्छा एक बात हो, मैंने आपसे एक वर्ड डिस्कस किया था 44, ठीक है, यूनिफॉर्म सिविल कोड, और जब हमने 44 डिस्कस किया था मैंने सबसे पहले बताया था कि लिबरल, जो हमारा लिबरल प्रिंसिपल है DPSP का, वो सबसे अच्छा इसीलिए माना जाता है क्योंकि वो 44 आर्टिकल यूनिफॉर्म सिविल कोड की बात करता है, तो ये भी लिबरल हो गया, यानी जी ए भी कट गया, यानी कुल मिला के हमें आंसर क्या मिला 40, 47 और 48, ठीक है। अब देखो एग्जाम में आप हर चीज़ पढ़ के नहीं करोगे बल्कि एलिमिनेशन मेथड से करोगे, ठीक है। अच्छा अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है, which article of the Indian constitution says that directive principle are not enforceable by any court. तो वैसा कौन सा आर्टिकल है जो ये कहता है कि जो DPSP है उसे किसी भी कोर्ट द्वारा फोर्स नहीं करा जा सकता, किसी भी कोर्ट द्वारा चेंज नहीं करवाया जा सकता, वो आर्टिकल कौन सा है? फैक्चुअल क्वेश्चन है, आता है तो आंसर होगा, नहीं आता तो नहीं होगा, टाइम बर्बाद करके कुछ नहीं मिलता यहाँ। तो आर्टिकल क्या है, 37, ठीक है। ये फैक्चुअल क्वेश्चन है, आता है तो प्ले करो, आता है तो छोड़ दो। जैसे क्रिकेट में एक बात कहते हैं ना, you have to choose that कि कौन सी गेंद पे आपको चौका मारना है, किस पे छक्का मारना है, किसको डक करना है, किसको जाने देना है। Now it's your choice. अगर आप हर बॉल को खेलने बैठ जाओगे तो आप खिलाड़ी नहीं, यहाँ पे स्टूपिड हो यहाँ पे, ठीक है। अच्छा आगे देखते हैं क्या है, which among of the following was the first programme launch by the government of India to implement the article 47 of the directive principle of a state policy, ठीक है। तो इनमें से कौन सा प्रोग्राम है जिसे लॉन्च किया गया था आर्टिकल 47 के अकॉर्डिंग, ठीक है, directive principle of a state policy के लिए। तो बात करते हैं क्या था, इंटीग्रेटेड रूरल डेवलपमेंट प्रोग्राम, अच्छा जी, कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम, अच्छा जी, नेशनल रूरल एम्प्लॉयमेंट प्रोग्राम, ठीक है, drought prone area programme, okay. देखो चारों ऑलमोस्ट सिमिलर ही लग रहे हैं, ठीक है, फिर से फैक्चुअल क्वेश्चन है क्योंकि चारों किसकी बात करें, DPSP ही बातें कर रहे हैं, बट यहाँ पे जो फैक्चुअल चीज़ें पूछी गई है वो आर्टिकल 47 के अंडर पूछ ली गई है, ठीक है। तो आर्टिकल 47 के अंडर जो पूछ ली गई इसकी वजह से क्वेश्चन थोड़ा टिपिकल हो गया। इसका आंसर क्या है, कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम। हालांकि चारों प्रोग्राम है जिन्हें शुरू किया गया है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है, which among of the following justifies the reason that directive principle were made explicitly unjusticiable. तो इनमें से कौन से प्रिंसिपल है जिसे ये दिखाया गया है कि जो DPSP है वो नॉन जस्टिशिएबल है, ठीक है।
अच्छा, पहला क्या statement, the state may not have a political will to implement directive principle. अच्छा एक बात हो, यहाँ पे अब इन्होंने बोल दिया कि स्टेट की मर्द, स्टेट नहीं चाहता, ठीक है, उसकी कोई इच्छा नहीं है कि वो DPSP को इम्प्लीमेंट करे। अच्छा ठीक है, the state may not need to implement the directive principle and fundamental right were made justiciable. ठीक है, स्टेट को नीड ही नहीं है, तो सिंपल सी कह रहे हैं कि स्टेट को नीड ही नहीं है, अगर फंडामेंटल राइट है तो DPSP को जस्टिशिएबल क्यों बनाया जाए। The implementation of a directive principles needs resources which the state may not have. ठीक है, अब देखो अभी हमने कुछ देर पहले ये क्वेश्चन डिस्कस किया था, अभी हम इसको ऑप्शन सी को छोड़ते हैं। ठीक है, अभी डी पे आते हैं। The constitution does not provide any clear guidelines to implement the directive principle. देखो ऐसा भी नहीं है, ठीक है, क्योंकि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में ये चीज़ ऑलरेडी मेंशन है, तो ये तो हो नहीं सकता। ऑप्शन ए क्या था, the state may not have a political will to implement directive principle. ठीक है, स्टेट एक कंडीशन तक हो सकता है कि स्टेट के पास विल ना हो, बट ऐसा नहीं है कि स्टेट इंप्लीमेंट ही ना करना चाहता हो, तो ये भी नहीं होगा। The state may not need to implement the directive principle and fundamental right for made justiciable. ऐसा भी नहीं है कि स्टेट ऐसा ना करना चाहता हो। तो हमारे क्वेश्चन का आंसर हमें क्या मिला कि इनमें से कौन सा है जो जस्टिफाई करता है रीजन को कि directive principle were made explicitly unjusticiable. इसका आंसर क्या है, C, the implementation of a directive principle needs resources which the states may not have. State चाहता तो है इस काम को करना, बट स्टेट पे उन चीज़ों के लिए रिसोर्सेज नहीं है। मतलब स्टेट को नीड है पाँच सौ रुपये की, बट स्टेट को जो पैसा मिल रहा है वो सौ रुपये मिल रहा है, तो स्टेट कहाँ से करे वो काम, कहाँ से लोगों की पॉलिटिकल नीड्स को पूरा करे। ठीक है, तो DPSP का पोर्शन यहाँ पे कंप्लीट होता है। अगर कुछ चेंज करना होगा तो आप वीडियो में कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना हमें क्या चेंज करना चाहिए। ठीक है, एक नया इनिशिएटिव था, ठीक है, पहली वीडियो थी, I know कि मुझे भी बहुत सी चीज़ें अभी है जो सुधारनी है यहाँ पे। ठीक है, और ये आपके फीडबैक से ही पॉसिबल हो सकता है, तो आप लोग फीडबैक दें, मिलके काम करेंगे। ठीक है, बहुत अच्छा होगा और बहुत जल्दी एक अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा और सिलेक्शन भी मिलेंगे, ऐसी बात नहीं है। ठीक है, तो मिलते हैं अगली वीडियो के साथ फंडामेंटल राइट के साथ। ठीक है, थैंक यू फॉर वॉचिंग। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करना ना भूलें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इंस्टाग्राम का हैंडल आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा और हमने इसको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक भी दे रखा है, और साथ ही आप इंस्टाग्राम और व्हाट्सएप को लिंक पर जाके ज्वाइन कर सकते हैं। हम व्हाट्सएप ग्रुप पे डेली करंट अफेयर भी डालते हैं।